व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी को लेकर जहां अलग अलग जिलों में लोगों की राय इस नियम को लेकर सकारात्मक दिखी, तो वहीं इसको लेकर Bulandshahr में भी इस पॉलिसी का स्वागत करते लोग नजर आए। इसे लेकर खुर्जा डिपो के फोरमैन से खास बातचीत की हमारे संवाददाता ठाकुर कदीम राजपूत ने। इस दौरान क्या कुछ उनकी राय रही है, इसी को लेकर ये रिपोर्ट देखिए।
स्क्रैपेज पॉलिसी के तहत तमाम शहरों में परिवहन विभाग के लिए निर्देश जारी हो चुके हैं। आपको बता दें कि एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से पंद्रह साल पुराने चल रहे पेट्रोल से और वहीं दस साल पुराने चल रहे डीजल से वाहनों को जब्त कर स्क्रैप किया जाएगा। इसी को लेकर खुर्जा डिपो में हम पहुंचे हैं। सहयोगी से कहूंगा एक बार तस्वीरें दिखाएं यहाँ पर, जो कि खुर्जा डिपो की ये तस्वीरें हैं। और जिस तरह से जो कि एक कानून लागू हुआ है कि जो पंद्रह साल पुरानी पेट्रोल की गाड़ी है, वहीं दस साल पुरानी जो डीजल की गाड़ी है उनको जब्त कर स्क्रैप किया जाएगा। इसी को लेकर हम बातचीत करने के लिए हमारे साथ जो कि खुर्जा डिपो में फोरमैन हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
चंद्रपाल सिंह।
चंद्रपाल जी, ये आदेश हुआ है परिवहन विभाग के लिए एन सी आर में कि जो पंद्रह साल पुरानी डीजल पेट्रोल की गाड़ी है और दस साल पुरानी डीजल की गाड़ी है उनको जब्त किया जाएगा, क्या कहेंगे आप?
सही है, जो कानून बना है कानून के हिसाब से जो काम हो रहा सही है भाई। पंद्रह साल पुरानी गाड़ी है पेट्रोल की, तो अगर एन सी आर के लिए कानून बना है तो एन सी आर में चलेंगी तो उन्हें जब्त किया जाएगा तो किया जाएगा, क्योंकि कानून के तहत है। दस साल डीजल की गाड़ियां हैं तो उसके लिए कानून बना है, तो उनको अन्य क्षेत्र में, दूसरे क्षेत्र में चलेंगी, वो एन सी आर में नहीं चलेंगी।
जिस तरह से आप फोरमैन वर्क या पोस्ट पर काम करते हैं, अगर देखा जाए तो इससे नुकसान वाली क्या चीज़ है कि पंद्रह साल पुरानी जो पेट्रोल से गाड़ी चल रही है उनको एक तरीके से जब्त की आदेश हो गए, दस साल पुरानी जो डीजल की गाड़ी उनको जब्त के आदेश हो गए, इनसे नुकसान और फ़ायदा वाला क्या हिसाब?
जो पंद्रह साल पुरानी गाड़ियां हैं वो प्रदूषण ज़्यादा फैलाती हैं, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी आ गई है, कम प्रदूषण वाली गाड़ियां आ गई हैं, तो इसलिए प्रतिबंधित किया है गवर्नमेंट ने और उसके लिए कानून बनाया। पंद्रह साल पुरानी गाड़ियाँ अब ज़्यादा प्रदूषण फैलाएंगे, क्योंकि दिल्ली एन सी आर का प्रदूषण वैसे भी ज़्यादा ही रहता, तो इसलिए जो है उन्होंने कम करने के उद्देश्य से ये कानून बना और उसको जो है यहाँ से जो पंद्रह साल से पुरानी है उनको गाड़ियों को हटाने का आदेश हुआ।
दिल्ली के हमारी राष्ट्रीय राजधानी है, हमें जो है मतलब वो नहीं होना चाहिए प्रदूषण ये, इसीलिए गवर्नमेंट ने जो है बी एस सिक्स लेके आए हैं। अदरवाइज देशों में जो है मतलब बी एस एट पर पहुंच चुके हैं हम लोग, हम बी एस सिक्स पे हैं। तो ये जो मतलब इसीलिए तो मतलब हमारे देश से प्रदूषण ख़त्म करने का तो मतलब मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी का वो है अभियान चलाया जा रहा है, ये तो बहुत अच्छा अभियान है, वो समर्थन करते हैं इस अभियान का।
खुर्जा डिपो के फोरमैन हमारे साथ मौजूद थे, जो कि अभी इन्होंने बताया था कि जिस तरह से स्क्रैपेज के तहत जो कि पंद्रह साल पुरानी पेट्रोल की गाड़ियों को और दस साल पुरानी डीजल से चलने वाली गाड़ियों के जब्त के आदेश दिए गए हैं। तो कहीं ना कहीं अभी इन्होंने बताया था कि कहीं ना कहीं उनसे फ़ायदा ही है, नुकसान कम है, क्योंकि जो पंद्रह साल पुरानी गाड़ी है वो उनसे जो प्रदूषण है वो बहुत ज़्यादा होता है, जिस पर कहीं ना कहीं इस नियम से अब एन सी आर के अंदर प्रदूषण पर एक भारी रोक लगेगी।